तो वक्त हो चुका है आज की 25 महत्वपूर्ण बड़ी खबरों का। ये जानते हैं आज के मुख्य समाचार। बने रहिएगा आप हमारे साथ, क्योंकि किसान निधि को लेकर बड़ा अपडेट आ गया है, राशन योजना को लेकर नई जानकारी है, अमित शाह ने कई सारे ऐलान कर दिए हैं, वहीं पर प्रेमानंद जी को लेकर भी एक बड़ा अपडेट सामने आ गया है। दोस्तों कई सारी नई जानकारियां हैं। ओपी राजभर ने भाजपा से मांगी है यूपी बिहार में नौ सीटें, आइए इसके बारे में जानते हैं। वहीं पर योगी सरकार ने यूपी में स्कूलों का समय बदल दिया है, छुट्टी तो है ही है, लेकिन अब इसमें टाइम में परिवर्तन भी कर दिया गया है। आईएमडी का अलर्ट है। वहीं पर आज क्या क्या सस्ता मिलेगा, गोल्ड सिल्वर का प्राइस क्या है, हर एक जानकारी आपको जानना बेहद जरूरी है। बने रहिएगा आप हमारे साथ, जानेंगे पूरा अपडेट। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें पहले खबर की तो यूपी सरकार के खजाने में 2000 करोड़ की बढ़ोतरी हुई है। केवल दिसंबर में आया है 16,628 करोड़ का राजस्व। यूपी सरकार के वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने बताया कि प्रदेश सरकार के मुख्य कर करेतर राजस्व वाले मदों में वित्तीय वर्ष 2023-24 के दिसंबर में 16,628 करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ है। यूपी सरकार के वित्त मंत्री ने यह बात बताई है। वित्त मंत्री ने बताया कि जीएसटी के तहत दिसंबर दो में कुल छह करोड़ रुपए के राजस्व प्राप्ति हुई है, जो माह दिसंबर के निर्धारित लक्ष्य के अड़सठ परसेंट ज्यादा है। तो राम मंदिर की धूम मची हुई है, गूगल पे लगातार सर्च हो रहा है, देश भर में लोग खोज रहे हैं अयोध्या का सीधा रूट। जी हाँ दोस्तों, अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नजदीक आने के साथ ही लोगों की उत्सुकता बढ़ गई है। 22 जनवरी को तो प्राण प्रतिष्ठा होगा ही, उसके बाद 23 जनवरी से हम जैसे आम आदमियों के लिए भी अयोध्या में दर्शन करने का मौका मिल जाएगा। यानी बाईस तारीख को तो नहीं जाना, क्योंकि पीएम मोदी ने भी अपील की है। अच्छा, इसके साथ ही अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नजदीक आने के साथ ही लोगों की उत्सुकता बढ़ गई है। गूगल पर सबसे कम दूरी वाला सीधा रूट सर्च किया जा रहा है। यही वजह है कि अयोध्या गूगल ट्रेंड में टॉप टेन में शामिल हो गया है। इन दिनों औसतन 70 परसेंट सर्च अयोध्या के रूट की हो रही है। तो किसान अब कृषि यंत्र हेतु 15 जनवरी तक कर सकते हैं आवेदन। जी दोस्तों, कृषि विभाग की ओर से वर्ष 2023-24 के दौरान कृषि यंत्र, rotavator, tractor, operative power feeder और पोटैटो प्लांटर, ये सभी चीजों की मशीन जो होती है वो आपको 15 जनवरी तक आवेदन कर सकते हैं, जिससे कि आपको आसानी से और सस्ता मिल जाए। आपको बता दें इसके लिए आप 15 जनवरी तक अप्लाई कर सकते हैं। अनुसूचित जाति के किसानों और लघु सीमांत किसानों को 50 परसेंट और सामान्य किसानों को 40 परसेंट या तय की गई अधिकतम अनुदान राशि जो भी कम होगी वो देनी होगी, यानी कम पैसा देकर ही आप इस यंत्र को खरीद पाएंगे और सरकार इसके लिए सब्सिडी भी देती है। तो दोस्तों, राम मंदिर में प्रवेश से पहले भक्तों को लेनी होगी पवन पुत्र हनुमान से आज्ञा। देखिए क्या आकर्षक तस्वीर है। दरअसल 22 जनवरी को प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान होंगे। प्रभु राम के विराजमान होने से पहले उनका भव्य महल बनकर तैयार हो गया है और अयोध्या का राम मंदिर राजस्थान के बंसी पहाड़पुर के नक्काशीदार पत्थरों से बनाया गया है। मंदिर में पहुंचने के लिए बत्तीस सीढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। हालांकि अभी संपूर्ण मंदिर का निर्माण होने में करीब दो साल का समय लगेगा। और अयोध्या में प्रचलित धार्मिक मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि भक्त हनुमानगढ़ी में जाकर पहले हनुमान जी के दर्शन पूजन करेंगे, उसके बाद ही हनुमान जी से आज्ञा लेने के बाद राम जी के दर्शन करेंगे, यानी नए राम मंदिर में प्रवेश करेंगे। तो ऐसा ही आप कीजिएगा। राम मंदिर के मुख्य द्वार पर भगवान गरुड़ और हनुमान की प्रतिमा भी लगाई गई है। 22 जनवरी को प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान होंगे, जिसका साक्षी पूरा विश्व बनेगा। राम मंदिर ट्रस्ट का प्रयास है कि मंदिर परिसर में एक साथ पूरा भारत नजर आए।
तो जनवरी की आज छह तारीख हो गई है, लेकिन राशन में अभी भी आपको लाभ नहीं मिलेगा क्योंकि फ्री राशन वितरण नहीं हो रहा है। ढाई लाख कार्ड धारकों को करना होगा इंतजार, ये आगरा की जानकारी है। वैसे उत्तर प्रदेश के किसी भी जिले में अभी राशन वितरण फ्री वाला नहीं होगा। आपको बता दें, जनवरी का राशन इस बार देरी से मिलेगा क्योंकि कोटेदारों ने हड़ताल किया है और ये हड़ताल कब तक रहेगा इसके बारे में कोई भी कंफर्मेशन अभी तक नहीं है। उनकी मांग है कि उनका लाभांश बढ़ाया जाए। जनवरी महीने के राशन में इस बार कार्ड धारकों को गेहूं चावल के साथ बाजरा भी मिलना था, लेकिन इसमें हड़ताल हो रही है। ट्रक चालकों की दो दिन की हड़ताल की वजह से कई जनपदों में अभी तक तो राशन पहुंचा भी नहीं है और हड़ताल समाप्त होने के बाद राशन डीलर का हड़ताल शुरू हो गया है और कोटेदार राशन का उठान भी नहीं कर रहे। इसके चलते शासन से फिलहाल राशन वितरण शुरू करने के निर्देश अभी तक जारी नहीं हो पाए हैं। हालांकि आपको बता दें, प्रत्येक महीने के पाँच से दस जनवरी के बीच में राशन वितरण शुरू हो जाता है और पाँच जनवरी को इस बार भी राशन वितरण होना था, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। इसका कारण है कि कोटेदार अभी भी हड़ताल कर रहे हैं, अपने लाभांश की मांग कर रहे हैं कि लाभांश उनका बढ़ाया जाए। इस बार गेहूं, चावल और दस किलो बाजरा मिलेगा। अगर आपको चावल इक्कीस किलो मिलता था तो ग्यारह किलो मिलेगा, क्योंकि उसकी जगह पर दस किलो बाजरा मिलेगा। गेहूं में कटौती नहीं की गई है, प्रत्येक यूनिट पर दो किलो गेहूं मिलेगा। तो दोस्तों, किसान निधि के बारे में जान लीजिए, क्योंकि प्रत्येक वर्ष आपको बारह हजार रुपए मिलेगा। जानिए वो कौन कौन से राज्य हैं जहां पर किसानों को मिल सकते हैं बारह हजार रुपए। दरअसल दोस्तों, पीएम किसान योजना के तहत किसान भाइयों को अब अधिक रुपए मिल सकते हैं। योजना का लाभ पाने के लिए किसान भाई अब ई केवाईसी जरूर से जरूर करा ले, क्योंकि सोलहवीं किस्त बस नजदीक है और फटाफट से मिल जाएगी। फिलहाल आपको बता दें, राजस्थान में बीजेपी सरकार बनने पर पीएम किसान योजना के लाभार्थी को सालाना बारह हजार रुपए दिया जाएगा और उत्तर प्रदेश में भी इसका ऐलान होगा। किसानों को सोलहवीं किस्त का बेसब्री से इंतजार है। योजना का लाभ पाने के लिए किसान भाई आवेदन पत्र ठीक ठाक तरीके से ढंग से भर ले, जिससे कि ई केवाईसी भी हुई रहे और उनको लाभ मिल जाए। किन राज्यों में किसानों को मिल सकता है लाभ? आपको बता दें, गुजरात, छत्तीसगढ़, झारखंड, राजस्थान में ये लाभ मिलेगा, लेकिन ये जो मिल रहा है वहां के सीएम के द्वारा दिया जाएगा, क्योंकि केंद्र सरकार तो छह हजार दे ही रही है। लेकिन इस फरवरी महीने में एक बार फिर से बजट पेश होने वाला है, जो केंद्र सरकार का बजट होगा, जो आखिरी बजट होगा पीएम मोदी का। उसके बाद लोकसभा का चुनाव आ जाएगा। ऐसे में लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए किसान धारकों को अपनी तरफ खींचने के लिए सरकार ये ऐलान करने वाली है, जिसमें इनके किस्तों में बढ़ोतरी होगी। हालांकि आपको बता दें, चाहे तो तीन किस्त मिल सकती है तीन तीन हजार की, या चार किस्त दी जाएगी तीन तीन हजार की, यानी नौ हजार से लेकर बारह हजार के बीच में बढ़ोतरी हो सकती है। किसान धारकों को ये लाभ मिल सकता है। तो आप अपनी ई केवाईसी जरूर कराई रहिएगा, क्योंकि कई सारे जिलों में, कई सारे राज्यों में ये जानकारी सामने आई है। तो चलिए जान लेते हैं गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में, क्योंकि कीमत में भारी गिरावट हुई है। यूपी के मुख्य शहरों का आप जान लीजिए क्या दाम है। उतार चढ़ाव तो सोना चांदी में देखने को मिलता ही है, लेकिन भारत में आज बाईस कैरेट दस ग्राम का सोना जो है वो अट्ठावन हजार दो सौ पचास का मिलेगा। दरअसल दोस्तों, ये उनसठ हजार के करीब पहुंच गया था, लेकिन बहुत ज्यादा गिरावट आई है। अट्ठावन हजार छह सौ पचास से भी ज्यादा महंगा था, लेकिन अब अट्ठावन हजार दो सौ पचास का मिलेगा। चौबीस कैरेट वाला सोना तिरसठ हजार पांच सौ तीस का मिलेगा, इससे पहले तिरसठ हजार नौ सौ सत्तर का था। आप यहाँ पे लखनऊ का रेट देख सकते हैं बाईस कैरेट और चौबीस कैरेट सोने का। गाजियाबाद में भी सोने का भाव आप यहाँ पर देख सकते हैं। नोएडा में देख लीजिए अट्ठावन हजार छह सौ पचास का मिलेगा बाईस कैरेट, तिरसठ हजार पांच सौ तीस का मिलेगा चौबीस कैरेट। आगरा में भी आप रेट देख सकते हैं। दोस्तों बात कर ले चांदी के रेट का, तो एक किलो चांदी छिहत्तर हजार छह सौ की मिलेगी। इससे पहले ये अठहत्तर हजार छह सौ की थी, यानी सोना चांदी में काफी गिरावट आई है।
तो जानिए आज क्या क्या सस्ता हो गया है, क्योंकि सस्ता टमाटर तो मिलेगा ही, ग्राहकों के चेहरे पर मुस्कान आई है और सब्जियों के क्या दाम है आइए फटाफट से जान लेते हैं। दोस्तों, लखनऊ की दुबग्गा सब्जी मंडी में टमाटर सस्ते बिकने लगे हैं और यूपी के तमाम बड़े जिलों में ऐसा ही रेट है क्योंकि सस्ता मिल रहा है। पचास रुपए तक बिकने वाला टमाटर अब बीस से पच्चीस रुपए में बिकने लगा है। टमाटर के थोक व्यापारी का कहना है कि अभी दाम और नीचे जाएगा, यानी लगभग ये दस रुपए किलो तक आएगा। उत्तर प्रदेश में सब्जियों के दाम काफी समय से स्थिर बने हुए थे, हालांकि टमाटर चालीस पचास तक पहुंच गया था, लेकिन अब दस रुपए किलो भी बिकने लगेगा अगले हफ्ते से। सब्जी मंडी उपाध्यक्ष और टमाटर के थोक व्यापारी मुकेश यादव ने बताया कि मंडियों में टमाटर की आवक बढ़ने से कीमत में गिरावट आई है। बाकी मंडी में सब्जियों के दाम आप देख सकते हैं। आलू दस रुपए किलो मिल रहा है, प्याज पंद्रह रुपए किलो मिल रहा है, परवल बीस रुपए किलो मिलेगा। शिमला मिर्च का दाम देख सकते हैं, तरोई, करेला, गाजर, सेम, लहसुन, इन सभी चीजों की कीमत आप देख सकते हैं। बाकी आप पालक भी देख सकते हैं, दस रुपए किलो तक मिलेगा। यानी कि जो ये रेट है तो अधिकांश सब्जी मंडी में आपको यही रेट देखने को मिलेगा। टमाटर भी दस से पंद्रह रुपए में आसपास आ जाएगा, लेकिन हरी मिर्च थोड़ी सी आपको महंगी मिलेगी। तो कोल्ड वेव का अलर्ट है, कड़ाके की ठंड से कांपा उत्तर भारत, जानिए शीतलहर से कब मिलेगी राहत। मौसम विभाग के मुताबिक फिलहाल घना कोहरा छाया रहेगा और कोहरे की वजह से दृश्यता काफी कम हो गई है। सड़कों पर वाहन अथवा ट्रेन, हवाई सेवाएं पूरी तरह से प्रभावित हो रही हैं। पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड से लोग परेशान हैं। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में ठिठुरन बढ़ा दी है। गुरुवार को हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड में छह डिग्री तक का तापमान पहुंच गया। शीतलहर और सर्द हवाओं ने लोगों को परेशान किया है। आपको बता दें लगभग चौदह तारीख तक ऐसे ही अलर्ट बना हुआ है। तो योगी सरकार ने यूपी में स्कूलों का समय बदल दिया है। खुलने और बंद करने का टाइम अब बदल दिया गया है। छुट्टी तो है ही है छह तारीख तक, लेकिन इसमें परिवर्तन अब और आपको देखने को मिलेगा। यूपी में भीषण ठंड और शीतलहरी से बच्चों को हो रही परेशानी लखनऊ तक पहुंच गई है। योगी सरकार ने इसे देखते हुए स्कूल को खुलने और बंद करने की टाइमिंग तय कर दी है। शासन की तरफ से इसे लेकर सभी जिलों के अधिकारियों को निर्देश भी जारी कर दिया गया है। आदेश में कहा गया है कि अब कोई भी स्कूल सुबह दस बजे से पहले नहीं खुलेगा। इसके साथ ही शाम तीन बजे तक बंद भी किया जाएगा। राम मंदिर बनने से पूरा हो जाएगा सनातन का मिशन, बाबा बागेश्वर बोले मथुरा और ज्ञानवापी अभी बाकी है। जब धीरेन्द्र शास्त्री से पूछा गया कि हिंदू राष्ट्र में दूसरे धर्मों की क्या जगह होगी, इस पर उन्होंने कहा कि जो भी है बस प्यार से रहे। राम जी का सम्मान नहीं कर सकते तो मत करिए, लेकिन अपमान बिल्कुल मत करिए, क्योंकि सहन नहीं होगा। वहीं ओपी राजभर ने भाजपा से मांगी यूपी बिहार में नौ लोकसभा सीटें, इन सीटों पर ठोका दावा। योगी मंत्रिमंडल का हिस्सा बनने से पहले सुबह सभा प्रमुख ओपी राजभर ने दबाव की राजनीति शुरू कर दी है। ओपी राजभर ने लोकसभा चुनाव के लिए भाजपा से यूपी की पांच और बिहार की चार सीटें मांग ली हैं। दोस्तों, लखनऊ में प्री वेडिंग शूट कराना होगा महंगा, दो घंटे के लिए देने होंगे इतने हजार रुपए। दोस्तों, लखनऊ में प्री वेडिंग शूट कराने के लिए अब आपको देने होंगे ज्यादा पैसे, प्रशासन की तरफ से आदेश जारी हो गया है। आपको बता दें ट्रस्ट की कितनी होगी हर रोज कमाई। ट्रस्ट को शादी में वेडिंग सीजन में हर रोज लगभग पचास हजार से साठ हजार रुपए कमाने की उम्मीद है। आपको बता दें शादी के सीजन के दौरान हर दिन औसतन लगभग पच्चीस से तीस वेडिंग शूट होते हैं।
तो प्रेमानंद महाराज के फिर से मंगला दर्शन शुरू हो गए हैं। फूल रंगोलियों से सजने लगे हैं मार्ग, कड़ाके की ठंड में उमड़ रहे हैं भक्तों की भीड़। प्रेमानंद महाराज मथुरा वृंदावन की गलियों तक ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर भी बेहद फेमस हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर महाराज के वीडियो, रील्स और कार्ड्स वायरल होते रहते हैं। आपको बता दें, प्रेमानंद जी एक जनवरी की रात्रि से अपनी पद यात्रा की दोबारा शुरुआत कर दिए हैं। दरअसल प्रेमानंद महाराज रात्रिकाल ढाई बजे से छटकरा रोड पर मौजूद श्री कृष्ण शरणम सोसाइटी में रमण रेती स्थित अपने आश्रम श्री हित राधा केली कुंज में जाती हैं। तकरीबन दो किलोमीटर की इस पथ पर यात्रा के दौरान महाराज की झलक पाने के लिए हजारों लोग खड़े होते हैं। तो ये टाइमिंग फिर से शुरू है। तो दाल बेचो सरकार सीधे बैंक अकाउंट में भेजेगी पैसे, अमित शाह ने लॉन्च कर दिया है पोर्टल। पोर्टल लॉन्च करते ही केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कहा कि एथेनॉल बनाने के लिए मक्का को बढ़ावा दिया जा रहा है और एक पोर्टल शुरू किया जा रहा है जहां किसान अपनी उपज बेच सकते हैं। वह यूपी की रोडवेज की बसों में बजेंगे राम भजन। यूपीएसआरटीसी ने राम भक्तों के लिए बनाया है खास प्लान। 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर अयोध्या पूरी तरीके से सजाई और सवारी जा रही है। आपको बता दें, यूपी की रोडवेज की बसों में बजेंगे राम भजन। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था, कुछ जानकारी थी जो आपके साथ शेयर की गई है। I hope कि पसंद आया होगा। मिलते हैं नए अपडेट में। धन्यवाद।